Pregnancy के दौरान गर्भवती महिला के द्वारा की गई छोटी से छोटी गलती शिशु के लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। इसलिए अपनी प्रेगनेंसी के दौरान हर गर्भवती महिला फूक फूक कर कदम रखती है और हर छोटे बड़े काम करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछती है। लेकिन दोस्तों, कई बार कुछ ऐसी बातें होती है जो आपके डॉक्टर भी आपको नहीं बताते हैं, इसलिए कुछ ऐसी बातें होती है जो आपको खुद से ही ध्यान में रखनी चाहिए या अपने घर के बड़े बुजुर्गों से इसके बारे में डिस्कस जरूर करना चाहिए। जैसे कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं की सोने की पोजीशन का शिशु पर बहुत ज्यादा असर पड़ता है। अगर प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को ये नहीं पता होता है कि उन्हें कैसे सोना है तो गर्भ में पड़ रहे शिशु के विकास पर तो असर पड़ता ही है, कभी-कभी उस तक सही पोषण नहीं पहुंच पाता, सही ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती और शिशु सही से सांस नहीं ले पाता है। यहाँ पर सांस लेने का मतलब है कि शिशु तक प्लेसेंटा के थ्रू ऑक्सीजन सही से नहीं पहुंच पाती है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिलाओं को कैसे सोना चाहिए जिससे शिशु तक अच्छे से पोषण और ऑक्सीजन पहुंच सके और शिशु को गर्भ में कोई भी परेशानी ना हो। जानने के लिए वीडियो का अंत तक जरूर देखिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बारे में। फर्स्ट ट्राइमेस्टर का मतलब है प्रेगनेंसी का पहले से लेकर तीसरा महीना। उस दौरान गर्भवती महिला के शरीर में बाहरी तौर पर बहुत ज्यादा बदलाव नहीं आते हैं, यानी कि गर्भवती महिलाओं का जो पेट है वो अभी बाहर नहीं निकला होता है। इसलिए इस दौरान गर्भवती महिला किसी भी पोजीशन में सो सकती है, यानी कि पीठ के बल भी आप सो सकती हैं, राइट साइड या फिर लेफ्ट साइड आप सो सकती हैं। लेकिन सिर्फ एक बात का आपको ध्यान रखना है कि पेट के बल आपको इस दौरान नहीं सोना है। अब बात करते हैं प्रेगनेंसी के दूसरे और तीसरे ट्राइमेस्टर की, यानी कि प्रेगनेंसी के छठवें महीने से नौवें महीने तक। इस दौरान गर्भवती महिलाओं का जो पेट है वो बाहर आ चुका होता है, यानी कि बेबी बम्प दिखना शुरू हो जाता है। इसलिए इस दौरान आपको पेट के बल तो बिल्कुल भी नहीं सोना है, क्योंकि अगर आप पेट के बल सोती हैं तो उससे आपका बेबी बम्प दब सकता है और शिशु पर दबाव पड़ सकता है, जिससे शिशु को हानि पहुंच सकती है। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपको पीठ के बल और राइट साइड इस दौरान कम से कम सोना है, क्योंकि अगर आप पीठ के बल सोती हैं या राइट साइड सोती हैं तो शिशु तक पोषण सही से नहीं पहुंच पाता है, उस तक ऑक्सीजन भी सही से नहीं पहुंच पाती है, जिसकी वजह से शिशु का डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाता है। साथ ही अगर आप ज्यादा देर पीठ के बल सोती हैं तो इससे गर्भाशय का जो पूरा दबाव है वो गर्भवती महिलाओं की रीढ़ की हड्डी पर पड़ता है, जिससे आपकी कमर दर्द की समस्या और भी ज्यादा बढ़ सकती है। तो इसलिए पीठ के बल आपको इस दौरान बिल्कुल भी नहीं सोना है। अब बात ये आती है कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान कैसे सोना चाहिए। तो आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला को लेफ्ट करवट कर कर यानी कि बाईं ओर करवट कर कर ही सोना चाहिए, क्योंकि एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि अगर गर्भवती महिला लेफ्ट करवट कर कर सोती है तो गर्भ में पड़ रहे शिशु तक पोषण बहुत अच्छे से पहुंचता है, साथ ही उसे ऑक्सीजन का लेवल अच्छे से मिलता है, जिससे वो अच्छे से सांस लेता है। सांस लेने का मतलब मैं आपको बता दूं कि शिशु तक प्लेसेंटा के थ्रू ऑक्सीजन अच्छे से पहुंचता है। इसलिए प्रेगनेंसी के दौरान लेफ्ट करवट सोना सबसे सही पोजीशन मानी जाती है। अब सवाल ये उठता है कि पूरी रात एक गर्भवती महिला एक ही तरफ करवट कर कर नहीं सो सकती है, यानी कि कहीं ना कहीं उन्हें प्रॉब्लम होती है। इसलिए कहा जाता है कि अगर आपको लेफ्ट साइड करवट कर कर सोने से दिक्कत हो रही है तो आप थोड़ी देर के लिए राइट साइड करवट कर कर सो सकती हैं, या आप चाहें तो बहुत कम देरी के लिए आप पीठ के बल भी लेट सकती हैं, लेकिन आपको पेट के बल बिल्कुल भी नहीं लेटना है और बहुत ज्यादा देर तक राइट या फिर पीठ के बल आपको नहीं सोना है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला को किस पोजीशन में सोना चाहिए और किस पोजीशन में सोने से उन्हें सबसे ज्यादा फायदा मिलता है। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।